दोस्तों, इस वीडियो में जानेंगे अगर आपके पास एमआई का मोबाइल और उसमें आप कोई डॉक्यूमेंट ओपन करते हैं तो वहाँ पर लिखा हुआ आता है ओपन इन अनदर ऐप वाली problem आ रही है, तो इसे आप कैसे solve कर सकते हैं। देखो, इसके लिए क्या है कि ये जो एमआई का एप्लीकेशन है जिससे आप कोई भी डॉक्यूमेंट को देखते हैं, इसमें एक तो क्या है, एक तो इसे इंटरनेट की ज़रूरत होती है। जब आप कोई भी डॉक्यूमेंट अपना ओपन कर रहे हैं तो आपका इंटरनेट ओपन होना चाहिए और उसमें जो इंटरनेट कनेक्शन है वो होना भी चाहिए, मतलब रिचार्ज वगैरह भी होना चाहिए। और दूसरा ये है कि इसमें जो ये एप्लीकेशन है एम आई जो डॉक है जिससे आप आ, कोई भी डॉक्यूमेंट देखते हैं, तो इसमें ये हमेशा problem आती रहती है। तो आप इस वीडियो को देखते रहिए, मैं आपको यहाँ पर बताऊंगा इसका परमानेंट सॉल्यूशन क्या है और जो ये problem है इसे कैसे दूर कर सकते हैं। ये भी देखो, जैसे यहाँ पर मैं फाइल मैनेजर में जाता हूँ और यहाँ पर मैं कोई भी एक डॉक्यूमेंट पर क्लिक करके उसे ओपन करने की कोशिश करता हूँ। देखो यहाँ पर मैंने किया तो यहाँ पर देखो आ रहा है ओपन इन अनदर ऐप या ट्राई अगेन का आ रहा है। तो देखो इसे अगर आपको solve करना है तो इसके लिए तो पहला क्या है, आपको इसे कैसे दूर कर सकते हैं, आपको सेटिंग में जाना है और यहाँ पर आपको जो ऐप्स है वहाँ पर चले जाना है। ऐप मैनेजमेंट में जाकर आपको यहाँ पर शो सिस्टम्स पर क्लिक करके और यहाँ पर आपको सर्च करना है एम आई डॉक। ये जैसे ही एम आई डॉक नाम से आएगा, आपको यहाँ पर क्या करना है, जो स्टोरेज पर जाकर क्लियर डेटा कर देना है इसका। यहाँ पर जब आप इसका क्लियर डेटा कर देंगे फिर आप देखेंगे इंटरनेट आपको ओपन कर लेना है। जैसे मैं यहाँ पर क्लिक करता हूँ और कोई भी फाइल में ओपन करने की कोशिश करता हूँ, यहाँ पर देखो अलाउ पर क्लिक कर देना और अब देखेंगे आपकी जो भी कोई फाइल आप ओपन करना चाह रहे हो यहाँ पर नॉर्मली ओपन हो जाएगी। लेकिन क्या है, कुछ टाइम बाद से फिर इसमें ऐसे ही दिक्कत आने लगती है। तो अगर आप चाहते हैं इसी का यूज़ करना, आपको हर बार ऐसे ही इसे, इसका क्लियर डेटा करना है, इससे आपकी कोई भी फाइल वगैरह डिलीट नहीं होगी और आप इससे ऐसे यूज़ कर सकते हैं। लेकिन अगर आप चाहते हैं आप इसे परमानेंटली हटाना, तब आपको क्या करना है, इस एप्लीकेशन को आपको डिलीट कर देना है, इसे आपको यूज़ नहीं करना है क्योंकि इसमें ये problem हमेशा बनी रहती है। आपको क्या करना है, एक दूसरी एप्लीकेशन डाउनलोड करनी पड़ेगी। चाहे तो आप W P S office download कर सकते हैं या माइक्रोसॉफ्ट तीन सौ साठ जो एप्लीकेशन है वो डाउनलोड कर सकते हैं। ये तीन सौ पैंसठ ये डाउनलोड कर सकते हैं, ये भी फ्री है, आपको इसे डाउनलोड कर लेना है और इसमें आपको एक बार अकाउंट बनाना पड़ेगा जीमेल आईडी से और पासवर्ड एंटर करके, और उसके बाद यहाँ पर आप इसमें कोई भी डॉक्यूमेंट, कोई भी फाइल, किसी भी तरीके की फाइल हो, सभी ओपन हो जाती है इसमें भी। इस तरीके से आप इस problem को दूर कर सकते हैं। अगर आपको वीडियो पसंद आए हो तो इस वीडियो को लाइक करें और कोई डाउट है आप कमेंट करके पता कर सकते हैं।